लेसन का नाम है हमारा सोर्सेज ऑफ एनर्जी। एनर्जी हमें किन किन चीज़ों से मिलती है। We already know that energy is the capacity of a body to do work. हम ये सब जानते हैं एनर्जी की डिफाइन क्या है। Energy is the capacity to do work, यानी जो आप काम करते हो वो आपको एनर्जी कहाँ से आती है। जब भी आपको पढ़ाया जाता है, आप स्कूल में होते हो, तो सबसे पहले कहते हैं हम खाना क्यों खाते हैं, तो क्या पहला आंसर आता है? खाना जो है वो हमें एनर्जी देता है काम करने के लिए। तो कोई भी जो भी काम होता है उसमें एनर्जी चाहिए होती है। In the earlier classes we have learned about different form of energy. पहली वाली क्लासेस में हमने अलग अलग एनर्जी की फॉर्म्स पढ़ी हैं। कौन कौन सी? मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी होती है आपकी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का plus heat energy, chemical, electrical, light, sound, nuclear, so on, सारी पढ़ी हैं। These are interconvertible energy. Interconvertible मतलब एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। जैसे आपका ट्यूबलाइट है, हम जब ट्यूबलाइट को ऑन करते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होती है? लाइट एनर्जी में, और थोड़ी सी हीट एनर्जी में भी, क्योंकि जब ट्यूबलाइट को आप छूते हो तो वो गर्म हो जाती है। तो ये इंटर कन्वर्टेबल है। However energy can not be created और डिस्ट्रॉयड। ये जो है ये law of conservation of energy है कि ना आप एनर्जी को पैदा कर सकते हो ना आप एनर्जी को मार सकते हो, neither created nor destroyed, but it can be change from one form to another. लेकिन हम इसे एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। We need energy for all activities. जितने भी हम काम करते हैं सबके लिए हमें क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। From baking chapatis, we need from baking chapatis और cooking to sending astronaut into space. कहते हैं अगर आपको घर में खाना बनाना है और एस्ट्रोनॉट को स्पेस में भेजना है तो आपको क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। We already know that the substance which produce heat on burning in air are called fuel. ये आपकी फ्यूल की डिफाइन आ गई। डिफाइन फ्यूल। फ्यूल क्या है? वो सब्सटेंस जिनको हम जलाते हैं और जलाने पर हीट प्रोड्यूस होती है उसको हम कहते हैं फ्यूल। वुड है, वुड को जलाने पे हीट प्रोड्यूस होती है तो उसको हम कहते हैं फ्यूल। आप प्लास्टिक जलाओगे वो नहीं जलेगा, हीट प्रोड्यूस नहीं होगी, तो plastic is not a fuel. Next है आपका classification of sources of energy. Energy को हम कैसे कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं। देखो ऐसे ही क्वेश्चन आएगा, how will you classify sources of energy on the basis of occurrence. यानी ये हमें जैसे मिलते हैं नेचर में, कैसे बनते हैं ये। एक नेचुरल सब्सटेंस है, यानी नेचर में अपने आप बने होते हैं। Natural energy sources are those which are made which are made available to us by nature. यही बुक में लैंग्वेज लिखी है, यानी कि वो जो हमें नेचर देता है एज इट इज। तो natural sources of energies are those sources of energy which are provided us by nature. जैसे सोलर एनर्जी, उसे हम नहीं बना सकते। वैसे चाइना में एक एक्सपेरिमेंट चल रहा है सन बनाने का। Wind energy, energy from water, कुछ ऐसे नेचुरल सोर्स ऑफ एनर्जी है। सिंथेटिक, सिंथेटिक मतलब बनाना, मैन मेड, सिंथेटिक भी लिख सकते हो, मैन मेड भी लिख सकते हो। तो these synthetic resources are those resources which are that are those that use man made materials as source of energy. यानी कि सिंथेटिक एनर्जी जो है सोर्सेज के, वो वो है जो इंसान यूज करता है, ठीक है, made that use man made material, यानी जिनको जो, जो मैन मेड मटेरियल है ना, उनसे यूज करके जो एनर्जी के सोर्स बनाए जाते हैं उनको ये सिंथेटिक सोर्सेज कह रहा है। जैसे chemical energy, energy battery, cell होता है ना, सेल में हम एनर्जी यूज करते हैं, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी बनती है, is a synthetic source of energy. आप यही बुक की लैंग्वेज कर लेना। नेक्स्ट है how will you classify energy on the basis of physical state. Physical कौन कौन सी स्टेट्स होती हैं? तीन स्टेट्स है ना नेचर की, सॉलिड, लिक्विड, गैस। तो जो, अ, देखिए अब on the basis of, uh, state क्या है, सॉलिड फ्यूल्स। तो क्या डिफाइन है? Solid fuel exist in solid state at room temperature. जो सॉलिड में होगा कौन कौन से होते हैं? कोक, चारकोल, वुड, ये सारे आपके एग्जाम्पल आ गए। नेक्स्ट आपका है लिक्विड फ्यूल्स। तो क्या लिखोगे? Liquid fuels exist in liquid state at room temperature. इसमें आपके कौन से एग्जाम्पल आ गए? Kerosene, diesel, petrol. Gaseous fuels exist in gaseous state at room temperature. तो लैंग्वेज तो सबकी सेम है, कोई मुश्किल नहीं है। एलपीजी, सीएनजी, बायोगैस, ये आपके एग्जाम्पल आ गए। तो आपको डिफाइन भी लिखनी है और आपको एग्जाम्पल भी लिखने हैं। नेक्स्ट है how will you classify resource on the basis of availability, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रिन्यूएबल रिसोर्स यानी जो कभी जब तक हम जिंदा है नेचर में ये खत्म नहीं होंगे, ये बनते रहते हैं, और इसको हम इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज भी कहते हैं। ओके, दूसरे होते हैं नॉन रिन्यूएबल, यानी जब तक अगर एक बार ये खत्म हो गए और हम जब तक जिंदा हैं ये दोबारा तब नहीं बनेंगे, इनको बनने में बहुत हजारों करोड़ों साल लगते हैं। तो इनको हम नॉन रिन्यूएबल को हम एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज भी कहते हैं। तो इनमें डिफाइन भी आता है। Renewable sources of energy is a natural source that can replenish itself naturally over a short period of time. Replenish मतलब दोबारा से बन जाते हैं, जो खुद को वापस ले लेते हैं शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम, कम टाइम लगता है, बन जाते हैं इसमें दोबारा। जैसे विंड, सन, अभी दिन में सन चला गया, ठीक है, नहीं मिल रही आपको सोलर एनर्जी, नेक्स्ट डे फिर आ जाएगा, तब आप सोलर एनर्जी ले सकते हो। Biomass, hydro power, hydro power जो है वो प-, पानी से बनती है, वाटर से इलेक्ट्रिसिटी। तो ये आपके रिन्यूएबल सोर्स हैं और इनको हम इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज भी कहते हैं। एक और पॉइंट है, renewable sources do not pollute our environment. Difference में आएगा तो आप ये लिखना। अब इसका जस्ट अपोजिट नॉन रिन्यूएबल है, which get used up and can not be replace. जो एक बार यूज हो गए तो आप इनकी जगह दूसरे नहीं ला सकते और रिप्लेनिश दोबारा नहीं बना सकते in a short period of time. तभी मैंने आपको वो लैंग्वेज दी थी कि जब तक आप जिंदा हैं, लैंग्वेज मैंने ये बोली थी are called non renewable resources ये जो होते हैं, इनको एग्जॉस्टेबल रिसोर्सेज भी कहते हैं और ये इनके एग्ज़ाम्पल हैं। कोयला few fossil fuels fossil fuels क्या है आपके? कोल पेट्रोलियम यही पूरा लेसन के बारे में आप पढ़ोगे इनके बारे में। तो ये आपके जो हैं नॉन रिन्यूएबल है दे पॉल्यूट आवर इन्वायरमेंट ये हमारे इन्वायरमेंट को पॉल्यूट करते हैं। अब है आपका फॉसिल्स फ्यूल्स देखो फ्यूल्स पढ़े थे, जो भी चीज़ जल, जलती है हीट एनर्जी प्रोड्यूस करती है, वो फ्यूल्स है। फॉसिल्स क्या है? फॉसिल्स का मतलब क्या होता है? फॉसिल्स के मतलब में ही इसका आंसर है। फॉसिल्स का मतलब होता है dead of dead remains of plants and animals जो मर गए, उनके जो अवशेष बन जाते हैं। कोल और पेट्रोलियम जो है, वो हमारे फॉसिल्स फ्यूल्स हैं। तो बेसिकली क्वेश्चन ये भी आता है why coal and petroleum are called fossils fuels तो मैं तुम्हें जरा सा आइडिया देती हूँ कोल कैसे बनते हैं। हज़ारों करोड़ों साल पहले जो प्लांट्स और बड़े बड़े जानवर बेसिकली बड़े बड़े प्लांट्स अर्थ में नीचे दब गए थे, उनको मिट्टी ऊपर से कवर करती गई तो ड्यू टू हीट और प्रेशर वो किसमें चेंज हो गए? कोयले में, कोल में। तो वो बने किससे? लिविंग थिंग्स के डेड यानी प्लांट जो है वो लिविंग थिंग्स है, उनके डेड से बने हैं राइट और जो पेट्रोलियम बना है, वो जो आपका ओशन है, ओशन के नीचे जो छोटे छोटे प्लांट्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो जानवर थे, वही जब मिट्टी के नीचे दब गए, मर गए तो ड्यू टू हीट और प्रेशर वो किसमें कन्वर्ट हो गए? पेट्रोलियम में। तो वो भी लिविंग थिंग्स से ही बने हैं। दोनों लिविंग थिंग्स से ही बने हैं, लिविंग थिंग्स के ही रिमेन्स हैं, जो ड्यू टू हीट और प्रेशर चेंज हो गए तो इसलिए इनको हम फॉसिल्स फ्यूल कहते हैं। At present most of our energy needs are met through non renewable resources तो कहते हैं आज हमारी जितनी भी एनर्जी की नीड है वो किससे पूरी होती है? नॉन रिन्यूएबल से। नॉन रिन्यूएबल भी मेनली कौन से है? पेट्रोलियम, नेचुरल गैस और कोल। सीएनजी से व्हीकल्स चलते हैं, ठीक है। पेट और ये पेट्रोलियम, पेट्रोलियम से अलग अलग प्रोडक्ट निकलते हैं, डीजल, केरोसिन और कोल। कोल तो आप जानते ही हैं, कोयला। तो बेसिकली यही सोर्स हम यूज करते हैं। देखिए ये रहा, fossil fuels are called so. Why fossil fuels are called so? Because they were formed over a period of millions of years by the action of heat and pressure on the remains of dead plants and animals. यही बताया था मैंने कि हीट और प्रेशर का एक्शन हुआ डेड प्लांट्स और एनिमल्स में हजारों साल पहले, तब ये जाके आपके फॉसिल फ्यूल्स कोल और पेट्रोलियम बने। अब यहाँ पे आपके ये भी क्वेश्चन हो सकता है, why coal and petroleum are called fossil fuels, तो आंसर ये सेम आएगा।